जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी ऑनलाइन बुक राइटिंग का काम करके यानी किताबें लिखकर महीने का लाख से दो लाख रुपया कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो ख़ास तौर पर आपके लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूँ कि आप किताबें लिखकर, अब आप सोच रहे होंगे कि किताबें लिखना तो बड़ा मुश्किल काम है, तो आपको मैं ये बताता चलूँ कि आजकल के दौर में एआई का दौर है, ठीक है, ये 2024 चल रहा है, उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ बावन नहीं चल रहा कि जिसमें आपको ख़ुद पेंसिल और कॉपी लेके किताबें लिखनी पड़ेंगी। आजकल artificial intelligence का दौर है, एक क्लिक के अंदर आपकी किताब भी रेडी हो जाएगी और आपको उस एक किताब के ज़रिए सौ डॉलर भी मिल सकते हैं, आपको उस एक किताब के ज़रिए पचास डॉलर भी मिल सकते हैं, आपको उस एक किताब के ज़रिए बीस डॉलर भी मिल सकते हैं। जो आप तक डिपेंड करता है कि आप कितने डॉलर उसके बदले में लेना चाहते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिखाने लगा हूँ कि जहाँ पर कंपटीशन भी बिल्कुल लो है। आपके जहन में आ रहा होगा कि फाइवर, ठीक है, तो फाइवर पर मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और आपसे पहले बहुत लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं, लेकिन आज आपको ऐसा प्लेटफॉर्म दिखाने लगा हूँ कि जिसके बारे में बहुत से लोगों ने मेरे ख्याल से अभी नाम भी नहीं सुना हुआ, ठीक है, जो आम लोग हैं जो न्यू न्यू अभी आए हैं, ठीक है, ऑनलाइन अर्निंग की फील्ड में, तो उन्होंने इस चीज़ का नाम भी नहीं सुना हुआ। तो आप इस प्लेटफॉर्म में अगर सबसे पहले आते हैं और यही काम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इस कैटेगरी में कंपटीशन इंतहाई लो है इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो आप जल्द अज जल्द इस छोटी सी स्किल को सीख कर अपना काम जहाँ पे शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह आपको अल्लाह तबारक व तआला इस काम के ज़रिए हलाल रोज़ी ज़रूर अता फरमाएगा। लेकिन इस काम में एक आपको जो है ना गारंटी देनी पड़ेगी मुझे कि आपको इस काम के लिए थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। इसका रिज़ल्ट आपको तब ही मिलेगा, आपके दो महीने भी लग सकते हैं, आपके तीन महीने भी लग सकते हैं। तो अगर आप ये काम सीखना चाहते हैं तो वीडियो को कंटिन्यू करें, वरना तो आप जा सकते हैं, क्योंकि इस काम में थोड़ा सा वक्त लगेगा। अगर आप वक्त दे सकते हैं, लेकिन ये नहीं है कि आपने ये काम करके सारा दिन फ़ोन पकड़ के हाथ में बैठे रहना है। आपने इस काम को एक मरतबा करके छोड़ देना है, उसके बाद जब आपको आपका काम मिलेगा तो आपने काम करना है और अपनी पेमेंट ले लेनी है, वरना तो नहीं। उसके अलावा आप फारिग घूम सकते हैं या कोई और भी आप जॉब कर सकते हैं, ऑनलाइन हो सकती है या फिज़िकल हो सकती है। तो आए मोबाइल की स्क्रीन पे मैं आपको ए टू जेड डिटेल दूंगा कि आपने किताबें कैसे लिखनी है, वो भी सिर्फ एक क्लिक में और प्रोफेशनल तरीके से, ठीक है, और उसके ज़रिए आपने पैसे कैसे कमाने हैं, वो भी जस्ट दो या तीन महीनों के अंदर अंदर आपकी इनकम आना शुरू हो जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नहीं आए हैं तो पहली मरतबा आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करके कमेंट के अंदर डन लिख दें ताकि मुझे पता चल जाए कि आपने वाकई में सब्सक्राइब कर लिया है।
तो मैं अभी आ चुका हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे। इस काम को करने के लिए आपको इन चार ऐप्स को अपने पास इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। एक हो गया गूगल ट्रांसलेटर, सेकंड नंबर पे आ गया नोटपैड, थर्ड नंबर पे है जी चैट जीपीटी, इसकी ऐप भी आप यूज़ कर सकते हैं, इसकी वेबसाइट भी, ये आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद चौथे नंबर पे पिक्सल लैब, ठीक है। आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, आधा एक घंटा लगेगा, तो आपकी एक बुक बन के रेडी हो जाएगी, वो भी यूजिंग द एआई, ठीक है। तो आपने नोट पैड कौन से वाला डाउनलोड करना है, नोट पैड का आपको समझ नहीं लगेगी तो वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने गूगल प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पे आके आपने सर्च करना है जी नोट पैड सिंपल नोट्स, इसको आपने लिखना है और सर्च कर देना है। आपके सामने ये नोट पैड टॉप पर शो होगा, इसको आपने इंस्टॉल करना है। इसके अलावा आपने कोई इंस्टॉल नहीं करना, उसमें आपका काम नहीं होगा, ठीक है। मैं बैक आ जाता हूँ। अब फ़र्ज़ करें कि मुझे एक किताब लिखनी है जी बच्चों के ऊपर, ठीक है, कि बच्चों की अच्छी आदतें, ठीक है, इस पर मैंने एक किताब लिखनी है, ठीक है, और पूरी डिटेल के साथ मैंने एक एक चीज़ लिखनी है। तो आपने करना क्या, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो गूगल ट्रांसलेटर मैंने इसलिए आपसे डाउनलोड करवाया है। आपने गूगल ट्रांसलेटर ओपन करना है, ठीक है। अब आपने यहाँ पे बात से करनी है जैसे आप किसी बंदे से बात कर रहे हैं कि भाई मुझे तुम किताब लिख के दो, ठीक है, और उसका मौजू है जी बच्चों की अच्छी आदतें, ठीक है, या बुरी आदतें, कोई भी मौजू आप ले सकते हैं, बच्चों की अच्छी और बुरी आदतें, इस पर तुम मुझे पूरी किताब लिख के दो। बस आपने जिस तरह से मर्ज़ी आपके दिल में आए आप इसे जाना, जितना मर्ज़ी लंबा हो सके जुमला, अपनी बात आपने एक्सप्लेन करनी है और आपने यहाँ पे बोलना है। आप जैसे ही बोलेंगे तो ये आपको सारी बात इंग्लिश में ट्रांसलेट करके दे देगा, ठीक है। तो ये मैं अभी आपको बाकायदा, आप उर्दू में भी बुक लिख सकते हैं, इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। अगर आप लास्ट में बोल देते हैं कि ये सारी किताब उर्दू ज़ुबान में हो तो वो आपको उर्दू में लिख के देगा, सिंपल सी बात है। अगर आप बोलते हैं कि ये सारी किताब इंग्लिश ज़ुबान में होनी चाहिए तो वो आपको इंग्लिश में लिख के देगा। तो मैं अभी आपके सामने इसमें नहीं बोल सकता, स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगी, तो मैं यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ और मैं आपको सारा यहाँ पे बोल के दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी सारी बात एक्सप्लेन कर दी है कि मुझे एक पूरी तफसील के साथ किताब लिख कर दो, जिसका, जिस किताब का मौजू है कि बच्चों की अच्छी और बुरी आदतें, और इस पर जितना नॉलेज तुम्हारे पास मौजूद है तो तुम उसके मुताबिक मुझे पूरी किताब लिख कर दो। हेडिंग्स भी तुमने हाईलाइट करनी है, ठीक है, उसको मैंने आगे बोला है, मतलब मैंने सारी, और जो छोटी हेडिंग्स हैं उनको तुमने अपनी जगह पे हाईलाइट करना है, और जो बड़ी हेडिंग्स हैं उनको तुमने अपनी जगह पे हाईलाइट करना है, और जिस तरीके से एक बिल्कुल किताब लिखी जाती है, ठीक है, उसी अंदाज़ में तुमने मुझे लिख के देनी। ये सारी बात मैंने एक्सप्लेन कर दी यहाँ पे। अब ये सारा कुछ नीचे इंग्लिश में आ गया। सिंपल आपने कॉपी पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपने आ जाना है जी चैट जीपीटी, ठीक है, इसको ओपन करना है और इसको यहाँ पे सिंपल पेस्ट कर देना है और आपने सर्च पे क्लिक करना है। अब ये आपने देखना है, ये इसने हेडिंग भी दी है जैसा कि मैंने इसे बोला था, ठीक है। अब ये देखते जा रहे हैं, ये अभी भी लिख ही रहा है, ठीक है। ये पूरी एक किताब चैप्टर फोर, ठीक है, ये जितने चैप्टर, अगर आप मज़ीद चैप्टर चाहते हैं तो ये जहाँ पर रुकेगा, ठीक है। अब इसने जो है ना सात चैप्टर लिख दिए हैं, ठीक है। अब मेरे लिए तो ये काफ़ी, अगर आपको कोई बंदा कहता है कि मुझे एक फुल तफसील के साथ एक किताब लिख कर दो तो आपने इसे कंटिन्यू बोलना है, ठीक है। कंटिन्यू करना है तो ये उसके मज़ीद चैप्टर बना देगा, ये देख सकते हैं आप, ठीक है, कि ये मज़ीद उसने आगे लिखना शुरू कर दिया है, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि ये सारा ऊपर वाला आपने कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये ऊपर जो मैंने आपसे लिखवाई है चैप्टर वन से लॉन्ग प्रेस करना है, इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने आ जाना है जी क्रोम में। क्रोम में आने के बाद आपने यहाँ पर ऊपर सर्च करना है जी स्पिन बॉट, ठीक है, S P I N B O T dot com, इसको आपने सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपने सिंपल वो टेक्स्ट पेस्ट करना है। यहाँ पे आपने क्यों पेस्ट करना है, इसकी वजह ये है कि ये ए आई से लिखा गया है, ठीक है। तो ए आई का बाज़ लोग एक्सेप्ट नहीं करते, तो आपने सिंपल बेसिक स्पिन पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर जो है ना बेसिक स्पिन पे क्लिक करेंगे तो आपने ये नीचे वाला, ठीक है, इसने जो आपको नीचे वाला लिख के दिया है, आपने इस सारे को कॉपी करना है, ऊपर वाले को ऊपर वाले को आपने कॉपी नहीं करना, नीचे वाले को आपने लॉन्ग प्रेस करके सेलेक्ट आल करके कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपने इस नोट पैड को ओपन करना है और आपने इसको यहाँ पर सेव कर देना है, ठीक है। मैं इसको सिंपल यहाँ पे सेव कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे ऊपर इसका टाइटल दे देता हूँ जी कि बच्चों की अच्छी और बुरी आदतें। अगर आपको इसकी भी उर्दू नहीं आती तो आप वहाँ से गूगल ट्रांसलेटर पे सिंपल आपने बोलना है तो आपने ऊपर लिख देनी है, ठीक है। मैं ऊपर लिख देता हूँ जी, मुझे आती है bad and good habits of babies, ठीक है, मैंने लिख दिया। अब ये एक पूरा बन गया, आपने इसको सिंपल अपने पास सेव कर लेना है। अब मेन चीज़ है एक बुक में कि आपने उसका कवर ऊपर बनाना है, ठीक है। एक जो बैक कवर होता है और एक जो दूसरा कवर, आपने उन दोनों कवर्स को बनाना है। आपने वो कैसे बनानी है, सिंपल आपने पिक्सल लैब ओपन करना है, ठीक है, ये पड़ा है, मैंने इसीलिए आपको बोला है कि ये चारों चीज़ें आपको काम आएंगी। आपने इसको बैक कर देना है और आपने एक कवर यहाँ पे बनाना है, ठीक है। अब वो आप कोई भी कलर रख सकते हैं, ठीक है। कलर में यहाँ पे कोई भी चूज़ कर लेता हूँ, ये वाला, ठीक है। अब उसके बाद ये आपने डिलीट कर देना है टेक्स्ट। उसके बाद आपने आ जाना है जी, आपके पास ये भी एक ऐप इंस्टॉल होनी चाहिए, इमेज सर्च मैन, ठीक है। ये भी आपने गूगल प्ले स्टोर से कर लेनी है। सिंपल आपने यहाँ पे सर्च करना है जी, ठीक है, बेबी कार्टून पिक्चर पिक्चर्स, ठीक है। मैंने सर्च किया तो आपके सामने बहुत सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे कार्टून की शक्ल में। और बुक्स आपने देखी होंगी कि बच्चों की बुक्स अक्सर ऐसी ही होती हैं। तो आपने यहाँ से एक बॉय की उठा लेनी है पिक्चर और एक गर्ल की उठा लेनी है, ठीक है, जैसे आपको बेहतर लगे। तो मैं उठा लेता हूँ, ठीक है, कोई भी यहाँ से मैंने इसको भी उठा लिया और उसके बाद एक मैं ये वाली पिक्चर उठा लेता हूँ।
उसके बाद आपने पिक्सल लैब में आना है। पिक्सल लैब में आने के बाद यहाँ पे आपने क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी से ये दोनों पिक्चर उठा लेनी है, ठीक है। ये तरीका आप सबको आता है, ठीक है। उसके बाद मैंने ये एक पिक्चर यहाँ पे रख दी। ये मैंने आपको सिंपल कवर बनाने का तरीका बता रहा हूँ। आपने जब बनाना है तो आपने मज़ीद जितना आपसे हो सके, ठीक है, उतना ही खूबसूरती से आपने जो है ना काम करना है आराम से, ठीक है। तो जितना आप अच्छे से काम करेंगे उतना ही जो है ना आपकी अर्निंग भी ज़्यादा होगी। अगर ये बहुत बड़ा है तो आपने इनको छोटा कर देना है, ठीक है। अगर एडजस्ट नहीं हो रहे, एडजस्ट सॉरी, ठीक है, आपने जैसा आपको अच्छा लगे आपने इनको एक साथ एडजस्ट करना है, ठीक है। अब उसके बाद आपने इनके ऊपर लिखना है, ठीक है। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, टेक्स्ट में आए, ठीक है, और आपने बैड एंड गुड हैबिट्स, ठीक है, ऑफ बेबी, ठीक है, मैंने लिख दिया। अब आप इसको अपनी मर्ज़ी से जैसा हो सके आप इसको फ़ॉन्ट दे सकते हैं, कलर दे सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे आने के बाद आपने इसको बड़ा कर देना है, ठीक है। मज़ीद अगर आप इसमें डेकोरेशन करना चाहें कुछ भी तो आप कर सकते हैं। मैं ये आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, मैं फिर से आपको जो है ना ये चीज़ ये चीज़ हाईलाइट कर रहा हूँ इसीलिए मैं, ठीक है। तो ये वाला हम सेलेक्ट कर लेते हैं। मज़ीद आपने इसको बड़ा करना है जहाँ पे ये अच्छा लगे, ठीक है, ये ये ठीक लग रहा है। उसके बाद आपने इसको शेडो दे देना है जैसा आपको अच्छा लगे। यहाँ पे मैं शेडो भी एक दे देता हूँ, ठीक है। इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, ठीक है, ब्लू में। तो ये एक बुक आपकी जो है ना, ये उसके एक ऊपर टाइटल एक तैयार हो गया, ठीक है, bad and good habits of baby. आपने सिंपल जहाँ पे क्लिक करना है और उसको सेव कर लेना है। आप इससे भी अच्छा बना सकते हैं, मैंने आपको सिर्फ़ और सिर्फ एग्जांपल के लिए बनाना सिखाया है, ठीक है। तो वो आपका वहाँ पर सेव हो गया। आपने दोबारा नोट पैड में आना है, ठीक है। अब उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने इसका एक प्रिंट बना लेना है, ठीक है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है प्रिंट। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पूरी फाइल का एक प्रिंट बन के आपके सामने शो हो जाएगा, ठीक है। यह अभी उसका प्रिंट बना रहा है, थोड़ा टाइम लेगा, ठीक है। आपने प्रिंट पे क्लिक करना है तो ये देख सकते हैं वो पूरी बुक आपके सामने एक प्रिंट की शक्ल में आ चुकी है। अब आपने इसको अपने पास सेव कर लेना है। सेव कैसे करना है, यहाँ पे क्लिक करें, ठीक है, किसी भी फोल्डर में आपने सेव कर लेना है।
यहाँ तो हो गया ये काम आपका सारा कि आपने एक बुक तैयार कर ली है, ठीक है, ख़ुद, ठीक है, सब कुछ आपने उसके चैप्टर सब कुछ आपने कर लिया है। उसका कवर फ़ोटो भी अगर आप लास्ट वाला बनाना चाहते हैं तो वो भी आप कुछ भी लिख के एक और भी उसका बना सकते हैं जो आपने ऊपर नीचे जो है ना सेंड करना है उसके। अब उसके बाद आपको अर्निंग कैसे होगी ये चीज़ आ जाती है। तो आपने गूगल क्रोम में आना है, यहाँ पे सर्च करना है। इस प्लेटफॉर्म का बहुत से लोगों को अभी नहीं पता, ठीक है, के वर्क, के वर्क आपने सर्च करते हैं, ठीक है। इस पहली वेबसाइट को ओपन करना है, यहाँ पर आना है, मैं आपके सामने लिखता हूँ जी बुक, ठीक है, राइटिंग। मैं जैसे ही सर्च करूँगा तो आपने देखना है कि कितने लोग शो होंगे आपके सामने कि जो लोग यही काम कर रहे हैं। ये देखें, ये फर्स्ट वाले भाई हैं, इनकी मैं प्रोफाइल ओपन करता हूँ, ठीक है, तो नीचे आ जाते हैं, ये कितने डॉलर ले रहे हैं, एक ऑर्डर के ये बीस डॉलर ले रहे हैं, ठीक है, एक ऑर्डर के। उसके बाद मज़ीद आप डिटेल्स पढ़ सकते हैं, इन्होंने सैम्पल्स भी अपलोड किए हुए हैं, ये वैसे डॉक्यूमेंट में दे रहे हैं, ये देख सकते हैं आप लोग, मैं ख़ुद से तो नहीं बता रहा आपको, ठीक है, ये वैसे ही डॉक्यूमेंट में दे रहे हैं। उसके बाद मैं मज़ीद बैक आ जाता हूँ, ठीक है, और उसके बाद किसी और की प्रोफाइल हम देख लेते हैं, ठीक है। अब इसमें आपने अकाउंट कैसे बनाना है वो चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक बुक करके देने के तीस डॉलर ले रही हैं, ये थोड़ी महंगी चल रही हैं, ठीक है। अब उसके बाद मज़ीद नीचे आ जाएँ तो ये भाई भी ये कितने ले रहे हैं, ठीक है, कि देखें कितने लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं। और मैं मज़ीद जो है ना ऊपर करता जाता हूँ तो आपने देखना है, ठीक है, कि इतने लोग नहीं हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं कि इतना कंपटीशन नहीं है, बस इतनी प्रोफाइल्स हैं। ये देखें, मैं स्क्रॉल करता हूँ, ये साइन अप का बोल रहा है, आपने यहाँ पे सिंपल अपना अकाउंट बना लेना है। अगर आपको नहीं बनाने आता तो आप जाके जो है ना यूट्यूब पे सर्च करें और जहाँ पे अपना अकाउंट बना लें, ठीक है। अगर आपको कोई भी जो है ना बंदा कहता है कि हमें चाहिए, जब आप अकाउंट बनाएंगे तो इसके आपको इन बॉक्स में मैसेजेस आएंगे, जैसे फाइवर पे आते हैं, तो आपने सिंपल उससे उसका ईमेल लेके, ठीक है, ईमेल में आपने आ जाना है, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ ईमेल में, कि आपने उसका ईमेल उससे लेना है और आपने उससे जितनी भी पेमेंट हुई वो आपने अपने पेयर के अकाउंट में लेनी है, उससे आगे आपने जैज़ कैश इसी पैसा में ले लेनी है जितने भी आपके डॉलर बनते हैं। लेकिन बात ये आती है कि आपने उसे सेंड कैसे करनी है वो बुक। तो आपने सही सवाल पूछे, ये यहाँ पे आपने क्लिक करना है कंपोज ईमेल पे, नीचे आपने उस बंदे का ईमेल जहाँ पे यहाँ पे लिखना है, ठीक है, ये तो आपका ईमेल है, आपने उसका ईमेल लिखना है। उसके बाद आपने अटैच फाइल में आना है, अटैच फाइल में आने के बाद आपने वही वाली फ़ाइल आपने यहाँ पे सिलेक्ट करनी है, ठीक है। उसके बाद दूसरी भी आपने सेलेक्ट करनी है जो आपने पिक्सल लैब से बनाया है, वो भी आपने सेलेक्ट करना है, ठीक है। और सिंपल उसको सेंड कर देना है। अभी सेंड नहीं होगा क्योंकि मैंने कोई भी ईमेल यहाँ पे दर्ज नहीं किया हुआ किसी और बंदे का, ठीक है, इसलिए नहीं हो रहा। तो उसको चला जाएगा, आपने उससे पेमेंट ले लेनी है। सिंपल ये काम था, मैंने आपको सारा समझा दिया है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, चैनल पे न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। दुआ में ख़ास याद रखिएगा। अल्लाह।